नमस्कार शिक्षकों, इन चार से पाँच दिन में कितने आवेदन आए हैं BPSC यानी टीआरई टू में, मैं आपको बताने वाला हूँ यहाँ पे सबूत के साथ, जो कि एक तरह से ट्वीट के माध्यम से हमारे अतुल प्रसाद जी द्वारा यह कहा गया है, बताया गया है। देख सकते हैं आप यहाँ पे जो आवेदन आया हुआ है बच्चों, कितना आया है, सवा लाख आवेदन आए हैं। चार दिनों में सवा लाख आवेदन आ चुके हैं। मात्र सवा लाख मत समझिएगा इसे, और बहुत ज़्यादा बहुत कम नहीं, क्योंकि इसमें बच्चे जो होंगे सभी के सभी एक नंबर के बच्चे होंगे बच्चों, क्योंकि इसमें बीएड और डीएलएड दोनों हैं। और इस बार बच्चों के मन में जोश भी है, उल्लास भी है। बच्चों की संख्या कम भले है लेकिन फाइट करारा होगा बच्चों ना, तो इस वजह से आप घबराएंगे नहीं और पेपर को अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे। और जो भी कुछ और डाउट है आपको वो क्लियर कर सकते हैं आप कमेंट के माध्यम से। मैं आपको बता देना चाहता हूँ चौदह नवंबर तक, एक बार मैं फिर से बता देना चाहता हूँ, पहले मैंने वीडियो में बताया हुआ है, चौदह नवंबर तक इसका रजिस्ट्रेशन डेट है, यानी कि आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है और आपको लग रहा है फॉर्म मुझे बाद में भरना चाहिए, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि पच्चीस नवंबर तक इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का, ठीक है। और पंद्रह मतलब चौदह नवंबर तक आपको पेमेंट भी कर देना है और एक तरह से रजिस्ट्रेशन भी कर देना है। अगर आप चौदह नवंबर तक रजिस्ट्रेशन नहीं करते हैं तो आप फॉर्म नहीं फिलअप कर सकते, लेकिन अगर पेमेंट नहीं कर सकते हैं तो पेमेंट के लिए आपको पंद्रह से सत्रह तक लेट फ़ी के साथ, कुछ उसमें लेट फ़ी है, डायरेक्टली नहीं शो हो रहा है, जब आप फिल करेंगे तो वहाँ पे शो होगा, केवल उन्हीं को शो होगा जो बच्चे फॉर्म फिल कर रहे हैं, ठीक है ना, लेट फ़ी के साथ। तो वह बच्चे पंद्रह से लेकर सत्रह तक लेट फ़ी के साथ पेमेंट कर पाएंगे। ये चीज़ याद रखना, पहले चौदह नवंबर तक रजिस्ट्रेशन, फिर अगर लेट फ़ी के साथ आप करते हैं तो पंद्रह से सत्रह के बीच में आपको पेमेंट कर देना है। इसके बाद पंद्रह नवंबर तक, सॉरी पच्चीस नवंबर तक आप फाइनली फॉर्म को सबमिट कर पाएंगे बच्चों। यह था डेट जो मैंने बता दिया। और अभी तक जो आवेदन आए हैं सवा लाख आवेदन आए हैं टी आर ई टू में बच्चों, ठीक है। धन्यवाद।